चंपा फूलों के पेड़ों के अस्तित्व को बचाने की मुहिम चंबा में शुरू हो चुकी है। आज चंबा में फूल के संरक्षण के लिए एक पौधारोपण अभियान शुरू किया गया। इस अभियान को चम्बा डिस्कवर मंच नोट ऑन मैप और भूरी सिंह संग्रहालय के सूक्त तौर पर चलाया जा रहा है। इस अभियान की पूरी तरह से रणनीति बना ली गई है। अभियान के तहत पूरे चंबा शहर में चंपा फूल के पेड़ लगाए जाएंगे। इस पौधारोपण अभियान के लिए और भी पौधे मंगवा लिए गए हैं। आज भूरी सिंह संग्रहालय से इस पौधारोपण का श्री गणेश किया गया, जिसमें स्थानीय विधायक पवन नैय्यर ने चंपा फूल का पौधा लगाकर इस अभियान की शुरुआत की। चंपा फूल एक बहुत ही सुगंधित फूल है। इसकी महक पूरे चंबा शहर को महका देती है। रासवी काल में लोग इस फूल को भेंट स्वरूप एक दूसरे को दिया करते थे, लेकिन चंबा शहर में मात्र चंद पौधे ही चंपा फूल के अब बचे हुए हैं। हालांकि अब तक के चंबा के इतिहास के मुताबिक चंबा का नाम रानी चंपावती के नाम पर रखा गया था, लेकिन चंबा डिस्कवर मंच के कोऑर्डिनेटर मनोज शर्मा के मुताबिक चंबा में किसी समय चंपा फूल के बहुत से पेड़ होते थे, इसी वजह से इस नगर का नाम चंबा रखा गया था। मनोज शर्मा ने बताया कि भूरी सिंह संग्रहालय में ऐतिहासिक दस्तावेज इस बात का पुख्ता प्रमाण है कि चंबा में चंपा फूल के बहुत सारे पेड़ होने के कारण ही चंबा जनपद का नाम चंबा रखा गया था। उन्होंने बताया कि भूरी सिंह संग्रहालय में रखे गए दसवीं शताब्दी के ताम्रपत्र पर यह साफ तौर पर लिखा गया है कि चंबा का शहर पहले चंपकपुर हुआ करता था। यहाँ पर चंपा फूल के बहुत सारे पेड़ होने की वजह से इसे चंबा का नाम दिया गया। मनोज शर्मा ने बताया कि किसी समय चंबा शहर में चंपा फूल के बहुत सारे पेड़ हुआ करते थे, लेकिन अब मात्र नौ पेड़ ही चंपा फूल के बचे हैं। यही वजह है कि इसका अस्तित्व को बचाने के लिए इसका दोबारा से पौधारोपण कर चंबा शहर में और भी पौधे लगाए जाएंगे। पद्मश्री अवार्ड ले चुके विजय शर्मा ने भी बताया कि दसवीं शताब्दी में राजा साहिल वर्मन ने चंबा नगर को बसाया था और उसी शताब्दी में उनके पुत्र द्वारा लिखे भूरी सिंह संग्रहालय में एक ताम्रपत्र के अनुसार चंबा नगर का नाम चंपकपुर हुआ करता था और यहाँ चंपा फूल के अधिक पौधे होने की वजह से ही चंबा शहर का नाम चंबा पड़ा था। उन्होंने बताया कि रासवी काल में यहाँ पर चंपा फूल के बहुत सारे पेड़ चंबा शहर में हुआ करते थे और पूरा शहर इन चंपा के फूल की खुशबू से महका करता था, लेकिन अब मात्र आठ नौ पेड़ ही चंबा शहर में चंपा फूल के बचे हुए हैं, जिनकी महक अभी भी चंबा शहर को महका रही है। और अब भूरी सिंह संग्रहालय और चंबा डिस्कवर मंच नोट ऑन मैप संस्था द्वारा यहाँ पौधारोपण का अभियान चलाया जा रहा है, ताकि आने वाले समय में इसके अस्तित्व को बचाया जा सके। उन्होंने बताया कि जिस तरह से कहा जाता है कि चंबा शहर रानी चंपावती के नाम पर रखा गया था, लेकिन इसका कोई भी प्रमाण अभी तक नहीं मिल पाया है। लेकिन जहां तक चंपा फूल से चंबा का नाम का उल्लेख किया जा रहा है, उसका पुख्ता प्रमाण भूरी सिंह संग्रहालय में रखा ताम्रपत्र है।
वहीं स्थानीय विधायक पवन नैय्यर ने बताया कि आज भूरी सिंह संग्रहालय में पौधारोपण किया गया, जिसमें चंपा फूल के पौधे लगाए गए। उन्होंने कहा कि उन्हें बहुत हैरानी हो रही है कि आज तक किसी की भी नज़र इन पौधों पर नहीं पड़ी, जबकि बहुत ही बड़ा ऐतिहासिक पौधा है और इसकी खुशबू पूरे चंबा शहर को महकाती है। उन्होंने कहा कि इनके इस अभियान को सफल करने में उनका पूरा सहयोग देंगे और आने वाले समय में सरकार द्वारा जो पाँच दिन का पौधारोपण किया जा रहा है, उसमें भी पर्यावरण को बचाए रखने के लिए पौधारोपण किया जाएगा। साथ ही उन्होंने बताया कि मिंजर मेले के दरमियान जब मुख्यमंत्री चंबा आएँगे तो यहाँ पर पिछले कई अरसे से जो पार्किंग की समस्या है, उसका भी समाधान हो जाएगा और उनके हाथों से यहाँ पार्किंग का शिलान्यास करवाया जाएगा, ताकि चंबा में पार्किंग की समस्या को निजात मिल पाए। अब आने वाले समय में बुद्धिजीवियों में इन बात की बहस ज़रूर छिड़ने वाली है कि चंबा का नाम रानी चंपावती के नाम पर रखा गया था या चंपा फूल के नाम से। लेकिन इस बात से ये फ़ायदा ज़रूर होगा कि इस अभियान से चंबा को हरा भरा बनाने के लिए इससे ज़रूर फ़ायदा होगा।
चंबा नगर आज से एक हज़ार साल पहले इस नगर की स्थापना हुई थी। दसवीं शताब्दी में उस समय के शासक साहिल वर्मन राजा ने चंबा नगर की स्थापना की थी और उसके, उनके पुत्र और उत्तराधिकारी राजा युगाकर वर्मन ने एक दसवीं शताब्दी में ताम्रपत्र जारी किया था। इस ताम्रपत्र में चंबा नगर को चंपकपुर लिखा गया है, यानी कि चंबा नगर का पुराना नाम चंपकपुर था। वो इस कारण था कि यहाँ पे चंपा के बहुत सारे वृक्ष मौजूद थे। धीरे धीरे वक्त के साथ ये पौधों की, वृक्षों की संख्या घटती गई। आज की तारीख में चंबा नगर में सात आठ वृक्ष चंपा के बाकी बचे हैं। चंपा के वृक्ष का महत्व यह है कि इसके साथ जो कली लगती है, जिसे चंपा कली कहते हैं, उसकी सुगंध असाधारण होती है, उसमें औषधीय गुण भी होते हैं और उसके कारण पूरा वातावरण जो है वो सुगंध से भरा पूरा रहता है। चंबा नगर को फिर से उसके गौरवमयी इतिहास से जोड़ने के लिए चम, चंबा नगर को उसकी पहचान दिलाने की दृष्टि से हमने एक मुहिम जारी की है, जिसके तहत चंबा नगर में करीब 50 पौधे, पौधों का रोपण किया जाएगा। अलग अलग स्थलों पे ये चंपा के पेड़ लगाए जाएंगे ताकि बाहर से आने वाले जो पर्यटक हैं या जो भी आगंतुक चंबा आएगा वो इन वृक्षों के कारण, इन, इनकी कलियों से जो सुगंध निकलेगी उसके कारण चंबा का आनंद ले पाएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि हमारी ये मुहिम कामयाब होगी और चंबा एक बार फिर से चंपा वृक्षों से लहलहा उठेगा।
आज का जो अभियान है इसको वृक्षायन का नाम दिया है।
एक समय था कि जब चंबा का नाम चंपा के फूलों, चंपा के पौधों पे था। एक जो ताम्र पत्र म्यूजियम में है, उस उसके अनुसार इस चंबा का जो नाम था वो एक चंपकापुर हुआ करता था। उस उस समय हजारों पौधे चंबा के आसपास ये हुआ करते थे, पर अब समय के साथ साथ मात्र नौ, लगभग नौ कर पेड़ ये चंपा के रह गए हैं। तो ये सब जो अभियान है, ये सब उन, उन सब पूरा दोबारा से रिप्लांटेशन के लिए अभियान आज से शुरू हुआ है। देखिए, आम आम लोगों के लिए तो ये एक पौधा ही है, बट चंबा की दृष्टि देखें तो एक ऐतिहासिक पौधा है जिसके नाम पे चंबा का नाम पड़ा था। तो ये हेरिटेज का एक विषय है हमारे लिए तो, और ये इसकी इम्पोर्टेंस बड़ी है क्योंकि जिसका नाम ही चंपा का नाम जब इस पे पौधे के था तो मात्र जब नौ पौधे रह गए उसके अंदर, तो यही इस अभियान का लक्ष्य भी है कि अधिक से अधिक लोगों को जागरूक किया जाए। वैसे तो ये अभियान अगले साल चलने वाला है, क्योंकि इस बार तो हम लोग इन पौधों को अगले से अगले साल की तैयारी कर रहे हैं, तो ये सिर्फ एक अवेयरनेस ड्राइव ज़्यादा है इस, इस साल। अगले साल से ये पूरा जो अभियान होगा ज़्यादा तेज़ी से किया जाएगा।